Hi everyone, welcome you all in this physics video. Today we are going to learn about that types of magnetic material. हाँ, तो स्टूडेंट जो फैराडे है उन्होंने मैग्नेटिक मटेरियल को उनके मैग्नेटिक बिहेवियर के अकॉर्डिंगली थ्री क्लासेस में डिवाइड किया था, जिसमें से एक क्लास थी डायमैग्नेटिक मटेरियल की, दूसरी थी हमारे पास मैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक मटेरियल और जो थर्ड क्लास थी दैट वाज फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं डायमैग्नेटिक मटेरियल की। तो diamagnetic material if it is place in the uniform magnetic field, तो ये क्या करते हैं, जो सेम पोलैरिटी जो है वो डेवलप कर लेते हैं। जैसे नॉर्थ पोल की तरफ नॉर्थ डेवलप कर लेता है और साउथ पोल की तरफ यहाँ पे साउथ डेवलप हो जाता है। तो इससे क्या होगा, नॉर्थ और नॉर्थ के बीच में रिपल्सन, साउथ और साउथ के बीच में रिपल्सन, ठीक है। तो जिससे ये जो हमारे पास डायमैग्नेटिक जो सब्सटेंस है वो उस मैग्नेटिक फील्ड से रिपेल हो जाता है, ठीक है। And if we suspend it, अगर हम इस डायमैग्नेटिक को सस्पेंड करते हैं तो ये उस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अपने आप को परपेंडिकुलरली प्लेस कर देता है। So in this way that it arrange itself perpendicularly to that magnetic field, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास डायमैग्नेटिक कौन से सब्सटेंस होते हैं, substance which gets repelled, weakly repelled by the magnetic field, ठीक है। तो ऐसे सब्सटेंस जो मैग्नेटिक फील्ड से रिपेल हो जाते हैं, ठीक है, तो these substances are known as diamagnetic substances, ठीक है। Now for example those diamagnetic substances, तो कौन से ऐसे डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेस हैं जो हमारे पास जब भी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस किए जाए तो वो रिपेल होंगे, ठीक है। तो जिसमें जैसे एग्जांपल हो गया हमारे पास गोल्ड एक डायमैग्नेटिक सब्सटेंस है, सिल्वर की बात हो जाती है, कॉपर की बात हो जाती है, और इधर that of zinc, we are having lead, bismuth, because we are getting the examples in our exam, so therefore we should to know at least these examples of diamagnetic substances, ठीक है। तो we are having lots of examples which is regarding to that diamagnetic substances. Uh, so here that we have taken some of the example, जैसे नाइट्रोजन जो हमारे पास और जो सोडियम क्लोराइड है, ठीक है, salt are such as sodium chloride, so these are diamagnetic substances, okay. Now the thing is there कि हमारे पास how we will explain the diamagnetic behaviour of these substances, ठीक है। तो इसके लिए स्टूडेंट हम बात करते हैं जो इलेक्ट्रॉन थ्योरी ऑफ डायमैग्नेटिज्म।
तो जो इलेक्ट्रॉन थ्योरी ऑफ डायमैग्नेटिज्म है उससे क्या किया जा सकता है, ये एक्सप्लेन किया जा सकता है कि ये सब्सटेंसेस डायमैग्नेटिक करैक्टर क्यों शो करते हैं, ठीक है। Now according to this theory, so simply we will start that जो हमारे पास मैटर है वो मैटर के अंदर क्या होते हैं, एटम्स होते हैं, और एटम जो है हमारे पास उनके अंदर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं डायमैग्नेटिक मटेरियल की, तो डायमैग्नेटिक मटेरियल के अंदर जो एटम्स हैं, तो इन एटम्स में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऑलवेज क्या करते हैं, पेयर में एग्जिस्ट करते हैं। एटम्स में जो इलेक्ट्रॉन है वो पेयर्स के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। कहने का मतलब डायमैग्नेटिक सब्सटेंस के पास नो फ्री इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो जो भी इलेक्ट्रॉन होगा वो पेयर के अंदर होगा, ठीक है। तो जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन है अब इस एटम के अंदर, उनकी वेलोसिटी इक्वल होने के साथ साथ अपोजिट भी होती है। जैसे ये मैं शो कर रहा हूँ, ये हमारे पास एक एटम है और उसके अंदर ये एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, और ये हमारे पास उसी एटम के अंदर ये दूसरा electron, second electron, because we said over there कि एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या करते हैं, पेयर के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो इसमें हमारे पास जैसे ये एक इलेक्ट्रॉन जो है उसकी जो वेलोसिटी है, अगर ये हमारे पास इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज है, let it to be V naught, ठीक है, तो जो हमारे पास दूसरा इलेक्ट्रॉन है उसकी जो वेलोसिटी होती है वो यहाँ पर क्लॉकवाइज होगी, ठीक है। तो ये इक्वल एंड अपोजिट वेलोसिटीज जो है वो इन इलेक्ट्रॉन्स की होती हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है सेंटर की तरफ अट्रैक्टेड होते हैं उस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से, तो जिससे क्या होता है, इनके ऊपर एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगती है, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो यहाँ पर सेंट्रीपिटल फोर्स एक्सर्ट कर रही है। सो देयरफॉर ये जो इलेक्ट्रॉन जो पेयर में एग्जिस्ट कर रहे हैं उनकी इक्वल एंड अपोजिट वेलोसिटी हमारे पास है, ठीक है। सो दस जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन इस एटम के अंदर रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, तो ये रिवॉल्व कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज में, इसका मतलब करंट की डायरेक्शन क्या होगी, तो करंट जो है इसमें that will be in clockwise, ठीक है। तो हमारे पास जो आ, ये क्या बनेगा, एक करंट लूप बन जाएगा। करंट लूप क्या करता है, मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। तो मैग्नेटिक फील्ड जब ये करंट लूप बनाएगा, इसका मतलब इसके क्या बन जाते हैं, डाइपोल बन जाते हैं। तो इसकी क्या होगी, डाइपोल मोमेंट। तो हमने ऑलरेडी बात की है जो डायरेक्शन ऑफ डाइपोल मोमेंट होगी, तो करंट की डायरेक्शन, क्योंकि करंट इसमें क्या हो रहा है, ऐसे क्लॉकवाइज में जा रहा है ना इलेक्ट्रॉन के अपोजिट, तो जैसे ही आप फिंगर को उस करंट की डायरेक्शन में कर्ल करते हो तो जो थंब है उसकी डायरेक्शन में क्या हो जाता है, डायपोल मोमेंट एक्ट करती है। सो that means इस इलेक्ट्रॉन की जो डायपोल मोमेंट है वो हमारे पास क्या होगी, वर्टिकली डाउनवर्ड में एक्ट करेगी, ठीक है। तो ये इसकी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है जिसको म्यू एल से लिखा गया, ऑर्बिटल मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट बनाया गया, ठीक है। Now over here ये जो इलेक्ट्रॉन है इसमें ये क्या कर रहा है हमारे पास, यहाँ पर क्लॉकवाइज में रिवॉल्व कर रहा है। तो क्लॉकवाइज में रिवॉल्व कर रहा है, इसका मतलब है जो करंट है, करंट की डायरेक्शन क्या होगी इसमें, that will be anti clockwise. तो करंट की डायरेक्शन में फिंगर कर्ल होती हैं तो थंब जो है वो direction of magnetic dipole moment देगा। सो that means to से इसकी जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है ये क्या होगी, वर्टिकली आउटवर्ड एक्ट करेगी। तो दोनों इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी सेम है, ठीक है, और अपोजिट है, तो इसलिए हमारे पास यहाँ पर जो दोनों की मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है एक डाउनवर्ड में है, दूसरी वर्टिकली अपवर्ड है। सो देयरफॉर जो नेट मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट उस एटम की, so we will get over here it is going to be zero, क्योंकि जो हमारे पास अपवर्ड है वो प्लस में आ गई और डाउनवर्ड जो है वो माइनस में आ जाती है, तो जिससे नेट मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या होगी, जीरो हो जाती है। Okay, so that's we come to know कि जो डायमैग्नेटिक एटम है when it is not place in any magnetic field, तो उसकी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या होती है, जीरो होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया in absence of external magnetic field. Now we are supposing over here, अगर हम क्या कर देते हैं इसको एटम को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस कर देते हैं, so what will happen now over here, जैसे हमारे पास यहाँ पर ये जो मैग्नेटिक फील्ड है it is perpendicular to that plane of the paper, so it is going inward to the plane of the paper. ये मैग्नेटिक फील्ड हमने यहाँ पे शो कर दी। तो इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर हम क्या कर रहे हैं, अब डायमैग्नेटिक एटम को प्लेस कर रहे हैं, ठीक है। So there I have place this one, it is that atom which is going to revolve in that orbit and here it is its nucleus, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, इसके ऊपर क्या हो रही है, इनवर्ट डायरेक्शन में एक फोर्स एक्ट कर रही थी जो सेंट्रिपेटल फोर्स थी, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन की वजह से एक्ट करती थी, ठीक है। And it was going in this anti clockwise direction, ठीक है। हाँ, and here that second electron, क्योंकि एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन थे वो क्या करते थे, ऑलवेज पेयर के अंदर एग्जिस्ट करते थे, तो ये सेकंड इलेक्ट्रॉन इस तरह से रिवॉल्व करेगा इसमें, जो बिल्कुल इसके अपोजिट होगा, ठीक है। तो ये एंटी क्लॉकवाइज था, तो ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर क्या करेगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रिवॉल्व करेगा, ठीक है। तो ये इसकी वेलोसिटी जो है वो टेंजेंशियली बताएगी, ठीक है। आ, तो this is centripetal force. Now यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाती है, जैसे ही आप इसको उस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस करोगे तो जो इसकी वेलोसिटीज़ हैं वो चेंज हो जाती हैं, ठीक है। Now how that is going to change, क्यों? क्योंकि हमारे पास क्या हुआ, जैसे ही आप इस एटम को उस मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस कर रहे हो तो इसके ऊपर एक एडिशनल फोर्स लग रही है, ठीक है, एक एडिशनल फोर्स लग रही है। Who is applying this additional force? So this is applied by that magnet, magnetic field. तो इसलिए ये क्या होगी, मैग्नेटिक फोर्स हो जाते हैं, जिसको क्या लिखते हो, Q V B sine theta लिखते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या करेगी, इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोर्स एक्सर्ट करेगी, क्योंकि ये क्या कर रहा होता है, मोशन कर रहा होता है, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास ये परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड है, तो एंगल 90 डिग्री बना। So thus we get over here, charge जो है इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है और उसके ऊपर फोर्स जो है वो due to its motion in magnetic field exert हो रही है। So this is that additional field. Okay, what what is the direction of this field? So for this purpose we are looking that जो हमारे पास राइट हैंड पाम रूल है, ठीक है, तो उससे क्या कर सकते हो आप, जो डायरेक्शन ऑफ this force है वो फाइंड आउट कर सकते हो। तो palm rule what it says that, palm rule कहता है जो आपकी फिंगर टिप है उसको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में प्लेस कर दो, ठीक है, और जो थंब है उसको करंट की डायरेक्शन में प्लेस कर देना। So perpendicular to your palm that will give you the force direction, ठीक है। तो जो पाम के परपेंडिकुलर होगा वो फोर्स की डायरेक्शन होगी। Okay, so see over here, इसमें जो इलेक्ट्रॉन है ये जा रहा है हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज, तो करंट की डायरेक्शन क्या रहती होगी, it will be opposite to electron, it means वो क्लॉकवाइज है, तो इसलिए करंट जा रहा है राइट साइड, ठीक है, और मैग्नेटिक जा रही है डाउनवर्ड साइड, ठीक है। तो इसलिए place your hand at this position, ये करंट राइट साइड की तरफ इस पोजीशन पर और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो फिंगर टिप से नीचे की तरफ, ठीक है। So perpendicular to this one now, see that perpendicular to this one as on our palm, so that will be vertically upward, ठीक है। तो ये जो हमारे पास इस तरह से अपवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रही है, so this is that magnetic force.
Okay, so we are looking over here, ये जो मैग्नेटिक फोर्स है ये क्या कर रही है, उस सेंट्रिपेटल फोर्स के बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रही है, ठीक है। And in this case if we look, तो इसमें इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा था, क्लॉकवाइज चल रहा था। तो क्लॉकवाइज चल रहा था, इसका मतलब करंट क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा, है ना। करंट एंटी क्लॉकवाइज है तो करंट की डायरेक्शन में थंब और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, fingers, so that perpendicular will come now to this side. इसका मतलब हुआ ये जो यहाँ पर जो फोर्स है मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है, तो ये क्या हो रही है, उस सेंट्रिपेटल फोर्स की तरफ ही यूज हो रही है, ठीक है। So now, thus we get that कि यहाँ पर हमारे पास क्या हुआ, uh, ये जो नेट फोर्स है वो क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। तो जिससे क्या होगा, ये जो वेलोसिटी है हमारे पास इलेक्ट्रॉन की, ठीक है, वो कम हो जाती है। और यहाँ पर दोनों फोर्सेस सेम डायरेक्शन में हैं, इसलिए हमारे पास क्या हो जाता है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है वो फास्ट रिवॉल्व करता है। Okay, so therefore here I am going to show that ये हमारे पास पॉजिटिव चार्ज था और इसके बाहर ये इलेक्ट्रॉन जो था वो, अ, रिवॉल्व कर रहा था, ठीक है। And this was place in that uniform magnetic field, ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस किया गया। सो ओवर here जो इलेक्ट्रॉन है which was going in that anti clockwise, ठीक है, तो ये जो मैग्नेटिक फोर्स और सेंट्रिपेटल फोर्स थी ये अपोजिट में एक्ट कर रही थी, तो जो वेलोसिटी है उस इलेक्ट्रॉन की वो यहाँ पर कम हो जाती है, ठीक है। सो दस इसकी जो वेलोसिटी है ना we one, वो क्या हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी से एक फैक्टर जो है जिसको हम स्मॉल, वेलोसिटी स्मॉल फैक्टर से ये क्या होगी, रिड्यूस हो जाएगी। क्यों रिड्यूस हो जाएगी, क्योंकि फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रही है। Now over there इसका मतलब इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, स्लो हो जाएगा। अगर इलेक्ट्रॉन स्लो हो जाएगा तो इसकी जो डायपोल मोमेंट है हमारे पास, ठीक है, सो this dipole moment है एक्चुअल में ये, अ, किसके ऊपर डिपेंड करती थी उस, अ, एटम में, this was E V R Y two, ठीक है। तो ये जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट थी उस इलेक्ट्रॉन की एटम के अंदर, वो उसकी स्पीड के ऊपर डिपेंड कर रही थी। तो यहाँ पे स्पीड उसकी क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है। जब स्पीड रिड्यूस हो रही है इसका मतलब है उसकी ये जो हमारे पास मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है जिसको हम म्यू एल से डिनोट कर रहे थे, ठीक है, so this will also get reduce, तो ये भी क्या हो जाएगी यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगी। So this is getting over here, mu L is reduced with this small factor, ठीक है। Uh, तो ये बात हो रही है इस इलेक्ट्रॉन की जो, uh, एंटी क्लॉकवाइज है। Now similarly over there जो दूसरा इलेक्ट्रॉन है हमारे पास उस एटम के अंदर, So which was going here in clockwise direction, तो जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा था, ठीक है, तो उसकी वेलोसिटी क्या हो गई थी हमारे पास यहाँ पे, we to हो गई थी। तो we to हमारे पास क्या होगी, so we are looking that ये जो वेलोसिटी यहाँ पर फोर्स है वो क्या हो गई थी, दोनों सेम डायरेक्शन में एक्ट कर रही थी, तो जिससे क्या हो गया, ये जो यहाँ पर जो वेलोसिटी है वो इंक्रीज हो जाती है। सो that means जितने से ये वेलोसिटी कम हो रही है उतने से ये वेलोसिटी जो है इस इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर इंक्रीज हो जाती है। तो इनिशियली जो थी दोनों की वेलोसिटी इक्वल्स थी, जो प्रीवियस साइड हमने कंप्लीट किया। Now over there it increases with this small factor, तो जितने से ये रिड्यूस हो रहा है उतने से ये इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो ये इंक्रीज हुआ, it means electron क्या करेगा, अब ये फास्ट रिवॉल्व करना शुरू करेगा। सो that means जो इसकी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट है वो तो स्पीड के ऊपर डिपेंड कर रही है, तो इसकी मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट जो है वो हमारे पास इंक्रीज हो जाएगी। So this will then become delta mu L, ठीक है। तो ये हमारे पास टोटल इसके डायपोल मोमेंट हो गई, ठीक है, ऑफ this electron की। Okay, now over here how much is that total dipole moment of this atom. तो अब इस एटम की टोटल मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या बनी, तो total magnetic dipole moment of atom. So we are looking over here, जो एक इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन पेयर के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, तो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो आ, क्या करता है हमारे पास बनाता है this magnetic dipole moment as that of in upward direction, ठीक है। तो अपवर्ड ए सॉरी हाँ ये upward, what we did little bit wrong over here, ये जो डायरेक्शन थी ना ये एक्चुअल में अपवर्ड थी। See this one which is shown already, look up, जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट थी उस इलेक्ट्रॉन की जो क्लॉकवाइज में था वो अपवर्ड में है, ठीक है। So this is not in downward, here it is in upward, mu L plus delta mu L, ठीक है। So thus we get over here कि जो टोटल मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होगी it is upward dipole moment जो है उसको प्लस में यूज़ करना है एंड माइनस ऑफ डाउनवर्ड, तो डाउनवर्ड में एक्ट कर रही है, this is mu L minus of delta mu L. So that we get this one and this one will cancel and these two will add, so it is double of delta mu, uh, L vector, ठीक है। Uh, so thus we get that, uh, it is having this net dipole moment when it is placed in the magnetic field.
तो इसका मतलब हुआ जब आप डायमैग्नेटिक एटम को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस कर रहे हो तो उसके अंदर क्या हो जाता है, ये जो इंड्यूस्ड मैग्नेटिक मोमेंट बन जाती है। But if we will see over here the direction of this dipole moment, इसकी डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या होगी, ठीक है। So there you will find this is going to be positive. ये जो नेट डायपोल मोमेंट है वो क्या हो रही है हमारे पास, प्लस हो रही है। प्लस हमारे पास इट मीन्स ये कौन सी डायपोल मोमेंट किस तरफ होगी, वो डायपोल मोमेंट जो परपेंडिकुलरली क्या हो रही थी, आउटवर्ड, और मैग्नेटिक फील्ड कैसे एक्ट कर रही थी, परपेंडिकुलरली इनवर्ड। इसका मतलब हुआ मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ जा रही थी और ये उसी सेम प्लेन में आउटवर्ड की तरफ आ रही थी। तो जिससे क्या होगा, जो हमारे पास डायरेक्शन है, इस direction of magnetic dipole moment, dipole moment is perpendicularly outward, perpendicular outward to plane of rotation of electron and upward, ठीक है। तो ये परपेंडिकुलरली आउटवर्ड है और अपवर्ड डायरेक्शन में है। Okay, that implies it is in opposite direction to the magnetic field, ठीक है। तो इसलिए इसमें एक मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट डेवलप तो हुआ, लेकिन वो क्या हो गया, अपोजिट डायरेक्शन में। That's what we studied over here. यही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही थी कि ये क्या कर देता है, अपोजिट। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसे थी और इसके अंदर मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट बिल्कुल उसके रिवर्स डेवलप हो जाती है। Okay, so thanks for watching this video, have a good time.